Sir हमारा नाम बबलू है, हम चंदौली जिला के रहने वाले हैं, उत्तर प्रदेश। सर प्रॉब्लम हमको हुई थी ये दो हज़ार चौदह में, दो हज़ार चौदह में प्रॉब्लम हुई थी। सर पेट में हल्का हल्का दर्द होने लगा, दर्द के वजह से हम उतना ध्यान नहीं दिए, ध्यान नहीं दिए, वो बढ़ता गया बढ़ता गया, इसका दर्द जो है पीछे जाने लगा। तो हम दवा लेते गए और आराम मिलता गया, काम भी करते थे, दवा भी लेते थे। उसके बाद जब ज़्यादा महसूस होने लगा तो हमने सर बी एच यू में एडमिट हुआ, तो उसमें दस पंद्रह दिन और पेट में पानी सर भर गया था उस समय। उसके बाद तो वहाँ से आराम मिली, पानी वानी निकला, और वहाँ दस पंद्रह दिन थे, वहाँ से आराम मिला तो घर पे आए। घर पे आए तो सर वो दो तीन महीने आराम था। आराम होने के बाद हम काम धंधा वगैरह सब करने लगे। काम कर रहे थे, काम के दौरान हल्का पेट में दर्द हुआ, हमने गया एलोपैथिक में दवा लिया। सर जब वहाँ से स्टार्ट हुआ तो दस पंद्रह दिन उनकी दवा चली, दवा दे रहे थे, आराम मिल रहा था, फिर दवा ही नहीं मिल काम कर रही थी। तो बाद में जब हमारा वो कंडीशन ख़राब हो गया तो जहाँ काम कर रहे थे वहाँ के लोग सेठ उठा कर ले गए बड़े अस्पताल में, सूरत में जो बड़ी अस्पताल है मेडिकल कॉलेज, वहाँ ले गए, तो वहाँ एडमिट करवाए। तो एडमिट करवाए तो सीटी स्कैन हुआ, तो सीटी स्कैन में क्या बोले डॉक्टर की ये पेनक्रियाज में कोई स्टोन हो गया है, तो इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो बाद में डॉक्टर क्या बोले, दस बारह दिन हो गया तो बोले कि अब ऑपरेशन नहीं होगा, इसको हम दवा से ही ठीक कर कर देंगे। चार महीने के बाद फिर हल्का दर्द चालू हो गया। मतलब सर सिलसिला ऐसे चलता रहा कम से कम चार साल, बीस पच्चीस लाख रुपए लग गया था छः साल के अंदर। पैसा इतना लगा दिए थे कि पता ही नहीं चलता था कहाँ कितना पैसा हमने डाला। इतना बीमारी बढ़ गई थी कि हमारे गांव के लोग सोचे थे कि जब ये जाता है हॉस्पिटल तो दोबारा अब आएगा नहीं। मतलब दिन पे दिन शरीर में ताकत नहीं था, मतलब ताकत एकदम खत्म हो चुकी थी। तो मैं मोबाइल खोलकर गूगल पे सर्च मारने लगा। तो अब इसी बीच में अब सर का नंबर आया, इस पे प्रदीप कुशवाहा जी का नंबर चल रहा था, तो इनका डायरेक्ट वीडियो नहीं आया, वीडियो आया एक इनके पास से वो लड़का दवा करके गया था, कलकत्ता से आया था, तो उसका वीडियो चल रहा था इस पे। तो हमने इसका वीडियो देखने लगा उस लड़के का, तो एड्रेस बताने लगा, एड्रेस बताने लगा कि अहमदाबाद के अंदर ये डॉक्टर हैं, यहाँ कम पैसे में इलाज होता है, सब बताने लगे। तो मैं सोचा यार यहाँ दिखाना अच्छा बात है। वीडियो देखने के बाद तो वहाँ से मैं तुरंत एक दिन के बाद तुरंत अपना तैयारी बनाकर यहाँ आया। शाम को आया तो सर मिले, तो मैं बोला सर इतना ऐसा ऐसा बात है, इतना दिन से परेशान है बहुत, लास्ट में आपके पास आए हैं, समझ लीजिए कि आपके पास वही मतलब लेकर आए हैं कि आप भगवान हैं, इस इतना रूप में आए हैं आपके पास। तो सर बोले हंस के कि कोई बात नहीं है, आप आ गए हो तो ठीक होकर जाओगे।
ब्रह्म होम्योपैथिक में बहुत हमको रिलीफ मिला, बाहर में उतना जितना रिलीफ बाहर में नहीं मिला उतना ब्रह्म में हमको। पैसे का पैसे तो ज़्यादा लगते नहीं है। इतना दिन से सर के पास आते हैं, कभी भी नहीं सर पूछते हैं कि नहीं आप भाई कहाँ से आ रहे हो, बोलते हैं कि क्यों आप आते हो घर से, आप घर से दवा करवाओ। मैं बोला सर आपको आ, इतना विश्वास है आप पे कि आपसे मिलने के लिए हम आते हैं, दवा तो सर ऑनलाइन भी जाती है, मगर हम सोचते हैं कि सर से मिलकर दवा हम लेंगे, इसीलिए हर महीने में हम आते हैं दवा लेने के लिए। सर के स्टाफ बहुत अच्छे लोग हैं, हमारा साथ दिए हैं, दिक्कत नहीं है कोई, मतलब कोई किसी तरह का यहाँ आपको दिक्कत ना हमको दिक्कत हुआ आज तक एक साल के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं हुआ। इतना दिन में कभी भी परेशानी नहीं हुई। जब भी आते हैं प्रेम से मिलते हैं, दवा मिलता है, आराम से जाते हैं, कोई परेशानी नहीं। सर मुझे ऐसा लगता नहीं था कि हम अब ठीक होंगे। जब यहाँ आया, यहाँ आए, आने के बाद सर से मिला तो सर बोले कि आप ठीक हो जाओगे, हंस कर बोले। तब हमारे दिल में मतलब वो हौसला बढ़ी कि सर ऐसे ऐसे बोल रहे हैं, सही बात है। इसलिए मैं विश्वास करके दवा किया यहाँ से। एक साल के अंदर एक भी एक भी दिन ऐसा नहीं कि मैं दवा नगा किया हूँ। जो हमको बताया गया था खाने के लिए वही खा रहे थे। कभी भी कोई चीज़ का मतलब बाहर का खाना कोई भी चीज़ नहीं खाया। जो सर बताए थे, जो हमको खाना था वही खाना हम खाए। जो भी भाई को आना है यहाँ आकर दवाई कराइए, अच्छे इलाज के हो रही है कम पैसे में। आ, किसी भाई को इस बीमारी से पीड़ित हो तो आकर ये दवा यहाँ से मतलब करवाइए, कोई दिक्कत नहीं है। हम भी करवा रहे हैं, हमारा भी दवा बहुत आराम मिला है। आज जो मतलब कंडीशन में है वो एक साल के अंदर हमारी कंडीशन वो थी कि हम चल पा चल नहीं पा रहे थे। आज के डेट में हम अकेले आते हैं, दवा लेते हैं, काम करते हैं, काम करके जाते हैं, हर चीज़ से मतलब वाकिफ हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आज के डेट में बहुत अच्छा फील कर रहे हैं भाई। किसी भी भाई को बीमारी है तो आकर इलाज करवाइए। ये मेरी गारंटी है कि यहाँ से जो भी इलाज करवाएगा इस रोग का कभी भी निराश होकर नहीं जाएगा। धन्यवाद करते हैं पूरे टीम को।